Welcome back to the equivalence of NDFA and DFA. तो हम इसके पार्ट टू के ऊपर बात करें, पार्ट वन नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके देख लो कैसे करना है। ये डायरेक्ट एग्जांपल है। तो इस एग्जांपल में क्या है, स्टेप नंबर फर्स्ट परफॉर्म कर रहे हैं, जिसके अंदर आप देख सकते हो कि सबसे पहले स्टेट चेक करते हैं, तो सबकी स्टेट अलग अलग है, तो हमें इसका नेम चेंज करने की ज़रूरत नहीं है एम टू वाले की। तो यहाँ लिख रखा है कि here no state is common in M one and M two, so no need to change the name of state of M two. So आप स्टेप नंबर टू के according initial state find out करेंगे, जो हमें दिख रही है इसके अंदर Q zero and Q three है उसके अंदर। सो दोनों का हम निकालेंगे ट्रांजिशन फंक्शन। अब अगर मैं क्यू जीरो पे ए लेता हूँ और क्यू जीरो पर बी लेता हूँ, इसी प्रकार क्यू थ्री पे ए लेता हूँ क्यू थ्री पे बी लेता हूँ, तो ये रिजल्ट सामने आता है। ये यहाँ पे देखो क्यू जीरो पे ए लेता हूँ तो मुझे मिलता है यहाँ पर क्यू वन, इसी प्रकार क्यू थ्री पे ए लेता हूँ तो मुझे मिलता है क्यू फाइव, इसी प्रकार क्यू जीरो पर बी लेता हूँ तो अगेन क्यू जीरो मिलता है, क्यू क्यू थ्री पर बी लेता हूँ तो अगेन जीरो, और क्यू जीरो पर भी क्यू जीरो ही मिलता है। तो हमारा आउटपुट क्या हो गया, ये हो गया क्यू वन इधर आ गया, ये क्यू जीरो आ गया, क्यू फाइव आ गया, क्यू थ्री आ गया। अब क्या करना है कि इन दोनों को मर्ज करना होता है, तो Q zero and Q three को मर्ज किया तो हमारा स्टेप बनता है एक परफॉर्म वाला, जिसके अंदर Q one and Q five का बनता है, और इसी प्रकार Q zero and Q three का परफॉर्म होता है। अब जो नई स्टेट निकलती है, जैसे क्यू वन क्यू फाइव को एक मर्ज करने पे नई स्टेट बनती है, क्यू जीरो क्यू थ्री तो पहले से ही गिवन थी, तो हम क्या करते हैं नई वाली स्टेट के साथ दोबारा ए और बी का ट्रांजिशन फंक्शन फाइंड आउट करते हैं। इसमें क्या करते हैं कि क्यू वन का ए के लिए निकालेंगे, फिर क्यू फाइव का ए के लिए निकालेंगे। अब क्यू वन का ए के लिए निकाला तो क्यू जीरो बना, क्यू फाइव का ए के लिए निकाला तो क्यू सिक्स बन गया, दोनों को मर्ज कर दिया तो ये हो गया क्यू जीरो क्यू सिक्स। इसी प्रकार बी के लिए निकालते तो क्यू वन पे बी हमें क्यू टू देता है और क्यू फाइव पे बी हमें क्यू फोर देता है। अब क्यू फोर देता है, दोनों को मर्ज कर दो तो क्यू टू क्यू फोर हो गया। अब आप देख सकते हो यहाँ पर एक तो ये टेबल भी नहीं आई है और ये वाली स्टेट भी, यानी दोनों स्टेट ही नहीं आई है, तो दोनों स्टेट नहीं आई है, तो इसका डायग्राम आप देख सकते हो, दोनों स्टेट यहाँ पे नहीं आई है। तो इस केस में अगर आपको दोनों केस अप्लाई करने होंगे, इसमें से कौन सा केस लगेगा। लेकिन आपने सोचा मैं डायरेक्ट स्टेप नंबर फोर में कैसे चला गया, मेरे पास तो नई स्टेट आई है तो मेरे को दोबारा करना चाहिए ना आगे। ये आगे नहीं हो पा रहा है क्योंकि यहाँ देखो, यहाँ पर क्यू जीरो एक फाइनल स्टेट है और ये नॉन फाइनल स्टेट है, यानी केस नंबर वन अप्लाई हो चुका है। केस नंबर वन अप्लाई हो गया तो मैं आगे करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको डायरेक्ट लिख देना है कि M one and M two are not equivalent. तो आपको समझ में आया होगा कि क्या हुआ, यहाँ पर एक तो फाइनल आपको मिल गई, एक नॉन फाइनल मिल गई, यही चाहिए होता है। केस फर्स्ट इतना ईजी है, जिसके अकॉर्डिंग आपका क्या हो गया नॉट इक्विवेलेंट, यहाँ पे रिजल्ट सामने आता है। इसलिए मैंने आगे नहीं करा, वरना तो नई स्टेट आती तो आगे तो करना ही पड़ता है। लेकिन मेरे को यहाँ पे साफ दिख रहा है कि एक फाइनल एक नॉन फाइनल है, तो केस वन अप्लाई होने के कारण automata are not equivalent. तो I hope आपको इक्विवेलेंसी समझ में आई होगी, कैसे N D F A and D F A के अंदर हम करते हैं। तो I hope ये समझ में आया होगा आपको case one and case two. So thank you so much for watching this video.